हेलो गाइस, यूट्यूब के Gurukul Hub चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और CHSL का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ चुका है, चार तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है, तो आपका डिफरेंट डिफरेंट डेट्स में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज मैं Trigonometry के कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। चार पांच क्वेश्चन है और Trigonometry के इन क्वेश्चन को Solve करने के बिल्कुल मैं आज फालतू की ट्रिक बताऊंगा, बिल्कुल एकदम फालतू की ट्रिक। फालतू की ट्रिक इसलिए है क्योंकि क्वेश्चन केवल एक सेकंड में Solve हो जाएगा, और जब क्वेश्चन बहुत जल्दी Solve हो जाता है तो कुछ लोग उसे फालतू की ही ट्रिक बोलते हैं, क्योंकि बिल्कुल भी अ, अगर बात करूं तो यहाँ पर मैं बिल्कुल कॉन्सेप्ट की बात नहीं करूंगा किसी किसी क्वेश्चन में, तो बस आपको आंसर लाना सिखाऊंगा कि कैसे आप चार ऑप्शन में से एक आंसर सही लगाएं। देखिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपको आ, कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपके क्वेश्चन टाइम टेकिंग है, या फिर कुछ ऐसे क्वेश्चन आपको मिल जाएं जहां पर आपको बिल्कुल भी टाइम ना लगे और Solve हो जाए और सही Solve हो जाए, तो वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन रहता है एग्ज़ाम के लिए, है ना। तो अगर आपके पेपर में आठ दस ऐसे क्वेश्चन आ जाएं जहां आपका बिल्कुल भी टाइम ना लगे, यानी कि दस क्वेश्चन आप केवल पंद्रह से बीस सेकंड या तीस सेकंड के अंदर Solve कर दे, तो ये बहुत ही अच्छी बात हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस लेकर आया हूं आज की इस वीडियो में, और जो हो जाते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो इसी इंपॉर्टेंस को ध्यान में रखते हैं इन क्वेश्चन को Solve करते हैं। और हाँ, जैसे कि हमारी gurukul hub dot in की वेबसाइट बन चुकी है, तो आ, हमारे जो मैथ्स के नोट्स थे, handwritten notes थे, तो स्टूडेंट्स पहले क्या करते थे, उसकी पीडीएफ जो परचेस करते थे व्हाट्सअप के जरिए परचेस करते थे, व्हाट्सअप पे कांटेक्ट करके मैं उनको पेटीएम नंबर बताता था, तो उस पर पेमेंट करते थे, तब वो आ, उसको परचेस कर पाते थे या फिर अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र करते थे। अब क्या है, आ, हमारे आ, वो जो नोट्स है वो वेबसाइट वेबसाइट पर अवेलेबल है, तो वहाँ से आप उसको डायरेक्टली परचेज़ कर सकते हैं। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं वो लिंक दे रहा हूँ जहाँ से आप वो सभी नोट्स को, आप एक कंप्लीट पीडीएफ है तीन सौ अठहत्तर पेज की, जिसमें मैथमेटिक्स को हमने आ, सभी टॉपिक्स थर्टी वन चैप्टर्स को Solve किया हुआ है, तो वहाँ से आप डायरेक्टली उस लिंक पर click करके परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो लिंक पर click करेंगे तो आपको पूरा उस के बारे में पता चल जाएगा कि उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन-कौन से टॉपिक हमने शामिल किए हैं, क्योंकि टॉपिक की लिस्ट भी वहाँ पर आपको मिलेगी। और आगे प्रोसेस में जैसे ही जाएंगे तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे पेमेंट करने के, तो पेमेंट करने के बाद वो आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी पीडीएफ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन। और क्वेश्चन है कि हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि टेन फिफ्टी थ्री और cot thirty seven minus cot eighty upon ten टेन। अब आप देखिए ऊपर 53 है और नीचे 37, अगर दोनों को प्लस किया जाए तो 90 बनता है, तो इस कंडीशन में दोनों कैंसिल हो जाएँगे। इधर 80 बन रहा है, इधर 10 बन रहा है, ठीक है, तो ये भी 90 बनेगा, ये भी कैंसिल हो जाएँगे। तो यहाँ पर बनता है दो और माइनस बनता है वन और टू माइनस वन आंसर बनेगा वन। बिल्कुल एग्जैक्ट यही आंसर होगा इसका और बिल्कुल आ, सही आंसर होगा, क्योंकि होता क्या है क्वाड्रेंट चेंज करेंगे ना नीचे कॉट थर्टी सेवन, तो ये क्या होगा टेन फिफ्टी थ्री बन जाएगा और टेन फिफ्टी थ्री से फिफ्टी थ्री कैंसिल होगा और इधर भी कॉट एटी से ऊपर कॉट एटी कैंसिल हो जाएगा, तो इसलिए हमारा आंसर वन हो जाता है। क्लियर, एक क्वेश्चन हमारा एक सेकंड में Solve. दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे स्टार्टिंग में जो वन रखा हुआ है, one plus sec twenty plus cot seventy into one minus cosec twenty plus tan seventy. आपको स्टार्टिंग में जो वन दिखाई दे रहा है इसको उठा लीजिए और प्लस ये वाला दोनों को प्लस कर दीजिए, आंसर हो जाएगा टू, जो कि हमें थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है। बिल्कुल आगे सोचने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये सब आपका कैंसिल हो जाना है, है ना। बिल्कुल टू आंसर आता है और काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया, अभी टीयर टू में भी पूछा गया था 2016 के टीयर टू में, उसके बाद भी क्वेश्चन पूछा गया और उससे पहले भी काफ़ी क्वेश्चन आया है इस टाइप का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन Solve हो जाता है। चलते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है कि eight sine six theta plus cos power six theta minus twelve sine four theta plus cos power four theta का मान क्या होगा। यहाँ भी आपको क्या करना है, इस इसका मल्टीपल क्या बन रहा है, एट बन रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर जो मल्टीपल बन रहा है वो माइनस का ट्वेल्व बन रहा है, दोनों को माइनस कर दीजिए। एट माइनस ट्वेल्व कितना बनता है, माइनस फोर, तो माइनस फोर जो कि हमें थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को Solve कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जब इसे Solve करने के क्रम में जाएँगे तो हम ये भी वन बन जाएगा और यहाँ भी ये भी वन बन जाता है, इसलिए एट माइनस ट्वेल्व ही बचता है और वो माइनस फोर आंसर हो जाता है। क्लियर है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि tan power four theta plus tan square theta is equal to one cos power four theta plus cos square theta मान क्या। तो अब हमें करना क्या है, tan power four theta plus tan square theta is equal to one. अब इस कंडीशन में आपको करना क्या है, यहाँ से टेन स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा tan square theta plus one is equal to one, और tan square theta plus one बनता है, क्या बनता है, sec square theta is equal to one, और tan square theta into sec square theta क्या बनेगा, tan square theta is equal to one upon sec square theta बनेगा, क्योंकि ये वन के अपॉन में चला जाएगा, और one upon sec square theta कितना होता है, कॉस स्क्वायर थीटा। अब tan square theta is equal to cos square theta, और हमें क्या फाइंड आउट करना है, कॉस फोर पावर में four theta plus cos square theta. अब सेम यही वैल्यू यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा और टेन स्क्वायर थीटा के बराबर है, तो कॉस फोर थीटा यानी कि टेन फोर थीटा हो जाएगा ये, और प्लस ये क्या बन जाएगा, यही वैल्यू यहाँ पर पुट करनी है ना, cos square theta tan square theta है तो कॉस फोर थीटा कितना होगा, टेन फोर थीटा, और यही वैल्यू यहाँ रखेंगे cos square theta is equal to tan square theta, और जो कि हमें गिवन है, क्या गिवन है, वन ही होगा, तो जो ये दिया हुआ है वही ये हो जाएगा, सिंपल हो गया क्वेश्चन Solve, एक नंबर पक्का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और ये क्वेश्चन है आप रेशियो का, समानुपातिक, चौथा समानुपातिक क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। एक तीसरा समानुपातिक पूछ लिया जाता है, चौथा समानुपातिक पूछ लिया जाता है। तो करना क्या है इसमें, चौथा समानुपातिक पूछा गया बारह और नीचे रखेंगे सोलह बराबर, इधर रखेंगे अट्ठारह और नीचे रखेंगे यहाँ पर एक्स, ठीक है। ऊपर रखा बारह, नीचे सोलह बराबर अट्ठारह और नीचे चौथा समानुपातिक यानी कि एक्स की वैल्यू यहाँ पर निकालनी है हमें। तो इसे काटेंगे छः तो नहीं बारह और छः दिया अट्ठारह और दो अट्ठे सोलह और आठ दिया चौबीस, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में जाएगा आठ दिया चौबीस हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हमें सेकंड ऑप्शन दिया गया है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन हमारा Solve हो जाता है। तो गाइज यही कुछ क्वेश्चंस थे और यही कुछ क्वेश्चंस थे जो मुझे आज की इस वीडियो में बताने थे। छोटी सी वीडियो है लेकिन काम की वीडियो है। जितने भी क्वेश्चन बताए हैं इंपॉर्टेंट हैं, संभावित हैं, इस सार, इस बार के ही इसी एग्जाम में पूछे जाएं, तो आप इन्हें अच्छे से प्रिपेयर करके चलें। किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट में बताइए अगर कोई क्वेश्चन अभी भी समझ में ना आया। हालांकि समझने जैसी इन क्वेश्चन में कोई चीज़ थी ही नहीं, है ना। मैंने कहा ना फालतू की ट्रिक बताऊंगा, बिल्कुल फालतू ही की ही ट्रिक है, लेकिन काम बन जाए उससे बेस्ट कुछ नहीं होता। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। क्वेश्चन आपको समझ में आए हों, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।